नमस्कार दोस्तों आज आपके गले में खरास और खांसी की बेश्ट हैं वो पैथिक दवा के बारे में बताऊंगी मैं डॉक्टर रेखा सिना आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों ये समस्या अभी बहुत कॉमन है गले में खरास और खांसी की अच्छी हेमोपैथिक दवा बताऊंगी दोस्तों अगर अभी किसी को कफ की समस्या है तो उसे मेरे कफ की कॉमिनेशन जरूर यूज करना चाहिए इस कॉमिनेशन में तीन मेडिसीन है पहली मेडिसीन एक उनाइट जो की इनफेक्शन की तुरंत ठिक करती है तो आप ये दवा ले सकते हैं दूसरी मेडिसीन है हीपर सलफर जो इनफेक्शन को ठिक करती है साथ ही साथ कफ को भी ठिक करती है तो बलगम है जो नहीं बनता है और जो बना हुआ बलगम है वो अच्छे से निकल जाता है और दोस्तों तीसरी मेडिसीन है एस्पूंजिया टोस्टा गले की बहुत अच्छी मेडिसीन है साथ ही साथ गले की इंफेक्शन भी ठीक करती है तो आपको एको नाइट 30, हीपर, सलफर 30 और एस्पूंजिया टोस्टा 30 आपको तीनों मेडिसीन ले कर आना है और उसे मिला कर दो ड्रॉप सुबह, दो ड्रॉप साम, तीनों टैम खाना है बहुत जैदा खरास हो तो आप दो दो घंटे पर ले सकते हैं तो आज आपका वीडियो थोड़ा सौट है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में आसा करती हूँ, आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना न भूले और अगर आपकी कोई भी दवाब पूछना है तो डिस्क्रेप्शन में टेलिगराम लिंक है उस पर मैसेज करें